रे भाई, फेरवेल ते सर पे आगी, इपता नौकरी ते मिलिये कोन्या, मैं नू सुचू थी, अक एक आदा कोर्स कोर्स कर लू, के विरा कोई नौकरी पस्थ है जा? कोर्स करना है, एक एप बताता हूँ, एक एप है EDX, आप बहुत सारे कोर्सेद हैं, कोई एक कर ले, कुछ नौकरी तो होई जाएगा एं, यो किसी तर का नाम है? ले अभी बताता हूँ सेलो दोस्तो, आज मैं आपको बताऊँगा एक ऐसी आप की बारे में, जो कि आपकी हैल्प करेगी आपकी करियर ग्रोथ में, मैं बात कर रहा हूँ EDX की EDX प्रोवाइड करता है आपको मल्टिपल कोर्सेज फोर फ्रेशर एंड प्रोफेशनल सेल्ट आपको क्या करना है, आपको EDX की एप में लॉग इन करना है, लॉग इन आप कर सकते हैं जी मेल या आपके फेस्बुक अकाउंट से भी, तो देखे मैं लॉग इन कर रहा हूँ, यह साइन इन हो गया है जो आपको first page आता है, उस पर अगर आपने group जोइन किये हुए, आपने courses जोइन किये हुए, तो वो दिखाता है else, आप search कर सकते हैं, discovery पे click करके, discovery पे click किया, आपने programs की पे click किया है, तो आपको यह दिखाएगा catalog कि क्या क्या courses available हैं यहाँपर आप select कर सकते हैं, degree, degree में आपको दिखाएगा कि इनके पास कौन-कौन सी degree available है, जो की 2-3 साल तक चलेगी और आप click कर सकते हैं, courses पर भी, courses पर अगर आप click करेंगे, तो आपके इस पास search option आयाता है, आप search option में आपको जो भी course चाहिए, आप वो search कर सकते हैं जैसे मुझे cloud computing या cloud fundamentals का course देखना है, तो यह आपको दिखाएगा बहुत सारी range, कि कौन-कौन सी university ये cloud fundamentals का course करा रही है और मैं जाओंगा एक Microsoft verified course के साथ, तो यह मैंने इस पर click किया, यह Microsoft provide कर रहा है, इसने redirect किया है, मुझे दूसरे page पर यह देखिए, अब यह इस में information दिखाता है कि इस course की length कितनी है, four weeks की है, और मुझे कितने घंटे पढ़ना है daily, और इसका price क्या है, अगर मैं को certification चाहिए है, तो क्या charge पे करना पड़ेगा, तो यह सब information यह दिखाता है इसको मैंने join कर लिया है, तो यह इसका first page पे दिखा रहा है कि इसके welcome page पे क्या मिलेगा आपको, welcome page में course introduction है, video lectures है, तो आप join कर सकते हैं इसको, और उसके बाद आप यह video lectures डाउनलोड भी कर सकते हैं, video lectures में, यह Microsoft की ही faculty रहते हैं, जो कि आपको course की detail देती हैं, course में, जो भी included points रहते हैं, वो सब बताते हैं detail में, और साथ में subtitles की form में भी, आप content चलता रहता है, वो highlight हो जाता है, मैं आपको अभी दिखाँगा, पहले आपको front page दिखाता हूँ, front page में देखिए, आपको यह सा video lecture सा, और आप इसमें labs भी जॉइन कर सकते हैं, इसमें lab भी होती हैं, वो आपको perform करनी है, यह देखिए, graded lab जो है, कुछ questions पूछे आते हैं lab में, जैसे normally lab होती है, जो आप कोई college कार रहे होते हैं, regular one, तो इसमें आप video lectures को download कर सकते हैं, आप कहीं भी उनको देख सकते हैं, आप जो written content है, उसको भी पढ़ सकते हैं, suppose आगर आप metro में हैं, bus में, आप घर में हैं, तो आप कहीं भी इसको पढ़ सकते हैं, काफी easy रहता है, और यह app होने के साथ सा, यह आपको web page पर भी मिल जागा आप desktop पर हैं, वहाँ पर भी देख सकते हैं, देखिए, यह मैंने python को course select किया था, तो उसके बारे में देख रहा था, तो यह दिखा रहा है कि 3,000 रुपे के करीब का यह course पढ़ेगा, और यह Michigan University है, जो कि आपको certification course देगे, अगर आप complete कर लेते हैं, यह से तो रह गोसले जुसे बाना आले, तो ते निरी काम की चीज लिखडी, ले इव बेचाली डाउनलोड करन Please like, comment, share